दोस्तों, अगर आपके घर में जो है ज़ीरो से लेकर पाँच वर्ष तक का कोई भी बालक या बालिका है और आप जो है उसका आधार कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आप जो है सही वीडियो पर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जो है ज़ीरो से लेकर पाँच साल तक के छोटे bache ka aadhar card घर बैठे बनवा सकते हैं, उसका कंप्लीटली प्रोसेस क्या है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप सभी के लिए, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है पोस्ट इन्फो। तो जैसे ही आप जो है इसको सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है पहला ही एप्लीकेशन आ जाएगा पोस्ट इन्फो का। आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इसको इंस्टॉल करके रखा है तो मैं इसको यहाँ पर सिंपली ओपन करने वाला हूँ। तो जैसे ही आप ओपन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप जो है फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी। आपको जो है परमिशन को अलाउ करना है, लोकेशन को अलाउ करना है, तो आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पर पहले ही नंबर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है सर्विस रिक्वेस्ट का। तो आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने इस तरह का एक फॉर्म ओपन हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अभी दोस्तों इस फॉर्म को आपको फिल करना है। तो इस फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है जिस किसी भी व्यक्ति का नया आधार कार्ड बनवाना है उसका नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। यहाँ पर आपको जो है पेरेंट्स का एड्रेस इंटर कर देना है। यहाँ पर आपको जो है आपके एरिया का पोस्टल पिन कोड डाल देना है। ईमेल एड्रेस अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर इंटर करेंगे, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। यहाँ पर अब आपको जो है सिलेक्ट सर्विस का ऑप्शन आता है तो आप यहाँ पर टिक मार्क करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर टिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहीं पर दोस्तों आपको काफ़ी सारी सर्विसेज देखने के लिए मिल जाती है। तो आपको यहाँ पर नीचे से सेकंड नंबर की सर्विस देखने के लिए मिलेगी I P P B Aadhaar service. तो आपको क्या करना है, इस वाली सर्विस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाली सर्विस पे क्लिक करते हो तो आपका पेज एक बार रिफ्रेश होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे सेलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे ही आप सेलेक्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पहले ही नंबर का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है UID child zero से लेकर पाँच साल तक के bache ka aadhaar इनरोलमेंट। तो दोस्तों अगर आपके घर में कोई भी जीरो से लेकर पाँच साल तक का बच्चा है, अगर आप उसका आधार इनरोलमेंट कराना चाहते हैं, नया आधार कार्ड बनाना चाहते हैं, तो आपको जो है इस वाले ऑप्शन को टिक मार्क करना होगा। तो हम सिंपली इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप रिक्वेस्ट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप रिक्वेस्ट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर प्रोवाइड किया है उस मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी हमारे पास आ चुका है। हम सिंपली ओटीपी को यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कॉपी ओटीपी।
और यहाँ पर हमने इंटर ओटीपी की जगह पर इसको पेस्ट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा नीचे की तरफ, तो आपको सिंपली कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको जो है एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। आपकी रिक्वेस्ट जो है सक्सेसफुली सबमिट कर ली गई है। अभी जो है आप इस रेफरेंस नंबर के माध्यम से अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं। तो आपको सिंपली इस रेफरेंस नंबर को नोट कर लेना है। मैंने इसको सिक्योरिटी पर्पज से हाइड किया है। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक बटन दिखाई देगा कि click to track your request, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको जो है आपका रिक्वेस्ट नंबर डाल देना है, फेच वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी जो है हमारी रिक्वेस्ट हमने यहाँ पर रिसेंटली अपडेट की है, इसलिए यहाँ पर अभी हमको जो रिक्वेस्ट है यहाँ पर पेंडिंग शो हो रही है। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल देते हैं तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से जो भी कर्मचारी है, जो पोस्टमैन है, पोस्ट मास्टर है, वो आपके होम एड्रेस पर आपके घर आएगा और आपके घर में जो भी छोटा बच्चा है जीरो से लेकर पाँच वर्ष तक का, उसका नया आधार कार्ड बनाकर चला जाएगा। इसके लिए मैंडेटरी डॉक्यूमेंट जो है आपके पास में बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट होना जरूरी है, पेरेंट्स का आधार कार्ड होना जरूरी है, ये चीज़ें आपके पास में होनी चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है घर बैठे छोटे बच्चों का नया आधार कार्ड बनवा सकते हैं। ये उसका कम्प्लीटली प्रोसेस था जो कि मैंने आप लोगों को बताया। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी नॉलेज मिली हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। इसी तरह की हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।